हर दिन दर्थ से लड़कर भी मुस्कुराती है दुनिया की सबसे छोटी लड़की अनोखी है इसकी कहानी हम सबी लंबी हाइट की चाह रखते हैं अच्छी हाइट इंसान की पसनलोटी को आकरशित बनाने में मदद करती है किसी की हाइट अच्छी होती है किसी की नॉमल तो किसी की बहुत काम जिन लोगों की हाइट दो रेंट तीन फीट रह जाती है उन्हें लोग बौना कहते हैं ऐसे लोगों को शारीरे कृप से कई तरह की दिक्कतों को फेस करना पड़ता है आगे की स्लाइड दो में हमेजी ही एक लड़की की कहानी शेर कर रहे है जोर्जिया रैंकिन बुटेन की सबसे छोटी टीने जहें जोर्जिया की हाइट सर्फ इक टीस इंच है जॉर्जिया ने अपने दुख को बैया करते हुए बताया कैसे उनकी हाइट एक गंभीर भीमारी की वजह से बच्पन में ही रुक गई थी और अपनी हाइट की वजह से उन्हें हर दिन तकलीफ से निकलना पड़ता है हर दिन अतनी परिशानियों का सामना करने के बावजू जॉर्जिया अपनी लाइफ को मस्त होकर जीती है जॉर्जिया ने एक टीवी चानल को दिये इंटर्वियू में अपनी लाइफ के बारे में बातें साजा करते हुए कहा जब मैं स्कूल में थी तब हम आठ हफ़तों का एक पापी घर लेकर आये थे तब वो मेरे घुटनों तक आता है आज दस साल बाद वो बहुत बड़ा हो गया है और मैं वैसी की वैसी ही हूँ उन्होंने बताया कि वे स्केलिटर डिस्प्लेज ये नामक बीमारी से ग्रस्त हैं इस बीमारी की वजह से हड्डियों का विकास रुक जाता है जॉर्जया ने बताया कि उनकी हाइट 30 इंच यानी 2.5 पीट के आस पास है जो एक-दो साल के बच्चे की ओसत उम्र से भी कम है उन्होंने इस सब इमारी की वजह से उन्हें हर दिन रात होने वाली परिशानियों के बारे में बताया उन्होंने बताया सुबह उठने से लेकर रात को सोते वक्त तक उनके शरीर में दर्त रहता है ऐसे समय पर वह दर्त से ध्यान हटाने के लिए खुद को और कामों में व्यस्थ रखती है जोजया ने बताया कि इस दर्त को काम करने के लिए कई बार तो वह खुद अपनी हाइट की कहानी लोगों को सुना कर मज़े लेती हैं उन्होंने बताया कई बार तो लोग उनकी हाइट की वजह से उन्हें इग्नोग करते हैं। उन्हें पार्टी में नहीं बुलाते पर वह इस बात का कभी बुरा नहीं मानती। जॉर्जया ने बताया कि वे यूटीट पर मेक अप करने की जिप्स देती हैं। उनके 1400 फॉलोवस हैं जिससे उन्हें कुछ कमाई भी हो जाती है।